surplus jeans गारमेंट लाइन में surplus क्या होता है? आज की डेट में जो कस्टमर आ रहा है उसको भी surplus jeans चाहिए। हर ब्लॉग पे, हर यूट्यूब पे आप देखेंगे तो यूट्यूब में जितने भी ब्लॉगर्स हैं, ब्लॉग हैं, वो सब अपनी जीन्स को surplus jeans बता रहे हैं कि surplus jeans हमारे पास ये पड़ा है 129 से या 100 रुपीज़ से 300, 400, 200, 500, 600 का surplus jeans का स्टॉक पड़ा है। पूरा स्टॉक भी देख रहे हैं। तो आज यही देखते हैं कि surplus आखिर है क्या और surplus के इतना क्रेज क्यों है। तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका दीवान गारमेंट में एक बार फिर से। आज surplus jeans के बारे में बात कर रहे हैं। दोस्तों चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और जो मेरे पहले से सब्सक्राइबर हैं उनका बहुत बहुत आभार, thank you. तो surplus jeans आज मार्केट में छाया हुआ है। कोई भी कस्टमर आ रहा है तो वो मांग रहा है surplus jeans. तो surplus jeans होती क्या है दोस्तों? जो कंपनियां होती हैं, बड़े ब्रांड्स, दोस्तों जो भी बड़े ब्रांड्स होते हैं वो मैन्युफैक्चरर को आर्डर देते हैं कि भाई हमको इस ब्रांड में तीस हज़ार पीस चाहिए या चालीस हज़ार पीस चाहिए। तो जो मैन्युफैक्चर होता है, जो मैन्युफैक्चरिंग करते हैं, वो जीन्स जो कंपनियों को बनाते हैं कि भाई उनको तीस हज़ार पीस चाहिए, जो कंपनी के लिए बनाते हैं कि भाई कंपनी को तीस हज़ार पीस चाहिए, तो वॉशिंग होता है, मेकिंग होता है, पैकिंग होता है, उसके बीच में जो पीस वेस्टेज होता है, दागी होता है या फट जाते हैं या कट जाते हैं, तो मैन्युफैक्चरर क्या करते हैं, जो कंपनियों का जीन्स बनाते हैं तो उनके लिए अगर तीन हज़ार पीस का ऑर्डर है तो वो पैंतीस सौ पीस बनाते हैं, पाँच सौ पीस, चार सौ पीस एक्स्ट्रा बनाते हैं। तो जो चार सौ पाँच सौ पीस एक्स्ट्रा बनता है उसमें से कुछ जो तीन हज़ार पीस हमको कंपनी को देने का है, जिस कंपनी का हम ब्रांड बनाए हैं, वो तीस हज़ार पीस देने के बाद जो चार पाँच सौ पीस एक्स्ट्रा बच जाता है कंपनियों को देने के बाद, वो जीन्स होता है surplus. और दूसरा जो surplus jeans होता है वो जो व्यापारी होता है, व्यापारी के पास जो अट्ठाईस, तीस, बत्तीस, चौंतीस, छत्तीस का रेंज होता है, जो रेंज बिकने के बाद, जो रेंज बिकने के बाद कुछ कट रेंज बन जाते हैं, जैसे किसी पैटर्न में अट्ठाईस साइज बच गया, तीस साइज बच गया, चौंतीस साइज बच गया, वो भी एक surplus jeans होता है। तीसरे नंबर का जो जीन्स है वो surplus होता है कि कुछ माइनस चीज़ें निकल जाती है, डैमेजिंग चीज़ें निकल जाती है। देखा जाए तो दोस्तों वो पूरी तरह से surplus ओरिजिनल जीन्स होता है। लेकिन मार्केट में अभी आप कहीं भी देखेंगे तो पूरा स्टॉक पड़ा हुआ है और एक दो नहीं, आप दिल्ली देखेंगे, मुंबई देखेंगे, गुजरात देखेंगे, जहाँ पर भी आप देखेंगे भरा हुआ पड़ा दिखाई देगा। तो दोस्तों सावधान रहिए ऐसे surplus jeans से, क्योंकि कंपनियां इतनी बेवकूफ़ नहीं होती कि तीन हज़ार पीस तीस हज़ार पीस का या चालीस हज़ार पीस के आर्डर के पीछे वो पाँच छः हज़ार पीस बना डाले, ऐसा पॉसिबल नहीं है। कंपनियां बनाती हैं, एक्स्ट्रा पीसेस बनाती है, लेकिन ज़्यादा नहीं, चार सौ से पाँच सौ पीस एक्स्ट्रा बनाती हैं कि भाई अगर कुछ पीसें डैमेज हो सके तो उनका भरपाई हम उनका पूरा जो स्टॉक है तीन हज़ार पीस का जो उनका आर्डर है वो हम पूरा आर्डर कर सकें। इसके लिए जो तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ पीस एक्स्ट्रा बनते हैं वही पीस बनता है। तो इतना surplus jeans आया कहाँ से, ये देखने लायक बात है, ये समझने लायक बात है कि आप समझिए, बेवकूफ़ मत बनिए। क्योंकि मान लो इतना surplus jeans, इतना surplus jeans फिर आया कहाँ से? तो दोस्तों surplus jeans की आड़ में ज़्यादातर फर्स्ट कॉपी जो जीन्स बनता है वो surplus में बिक रहा है। रीज़न इसका वही है कि surplus jeans ज़्यादातर वहाँ मिलता है जहाँ पोर्ट रहता है और जो कस्टम से पीस आता है वो पूरी तरह ब्रांड का surplus होता है। और वो किन कारणों से आता है, मान लो माल कहीं एक्सपोर्ट हुआ और किसी कागज़वश या किसी फॉल्टवश डैमेजिंग की वजह से माल रिटर्न आता है, या तो कस्टम से वो बाहर नहीं जा पाता, कस्टम वाले उसको आपकी अपनी गिरफ्त में ले लेते हैं, तो वो माल जो कस्टम वाले बेचते हैं वो ब्रांडेड माल पूरी तरह से surplus jeans होता है। लेकिन वो कैसे आपको पहचानना है ये आपको देखना है, क्योंकि ब्रांड का पीस अगर आप ले रहे हैं तो ज़्यादातर दोस्तों फर्स्ट कॉपी मिलता है। क्योंकि जो surplus jeans में दिखा रहे हैं कि हमारे पास हर ब्रांड के जीन्स हैं, हर ब्रांड के हमारे पास कपड़े हैं, तो पूरी तरह वो surplus नहीं होता, ओरिजिनल नहीं होता है। ये बात आपको ध्यान रखना है। surplus में छोटी छोटी माइनस पीसें देखते हैं, जो थोड़ा थोड़ा डैमेजिंग पीस होते हैं, सिलाई का हो गया, बेल्ट के धागे खुले हो गए या या थोड़ा चैन खराब हो गया, वो surplus जीन्सें हो सकती हैं। लेकिन आम आदमी को ज़्यादातर वो छोटी छोटी माइनस चीज़ें दिखती नहीं हैं। वो ओरिजिनल पूरी तरह ओरिजिनल जीन्स होती हैं, वो surplus jeans होती हैं। सबसे अच्छी surplus jeans में वो होती हैं जो आजकल देखते हैं कि बड़े बड़े टोन से जीन्स आते हैं, डैमेजिंग आते हैं, जीन्स आते हैं, बड़े बड़े डैमेजिंग जीन्स होते हैं। आपने देखा होगा जो ब्रांड की जीन्सें होती है, कारणवश वॉशिंग में या पैकिंग में कभी-कभी जो डैमेज होता है, वॉश में काफ़ी पीछे डैमेजिंग होती है। कलर करते समय जब मशीनों में डाइंग होती है जीन्सें तो काफ़ी पीसें उसमें डैमेज होती हैं। तो आपने कभी-कभी देखा होगा फ्रंट में ऐसे ऐसे जगह डैमेजिंग है, ऐसा ऐसा टोन जीन्स बनाए जाते हैं जिनकी ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि जो डैमेजिंग होती है नी के थोड़ा ऊपर होती है या नी के आसपास होती है। लेकिन आपने कभी जीन्सों में देखा है एक बड़ा सा डैमेजिंग होता है, बड़े से पट्टे लगते हैं, अंदर से ब्लैक कलर के कपड़े या रेड कलर के कपड़े रहते हैं। तो दोस्तों वो जीन्सें कभी-कभी थोड़ी जो फट जाती हैं, जो थोड़ी कट जाती हैं, तो उसके नीचे वो कपड़ा लगा के उसको डैमेजिंग किया जाता है। बड़े-बड़े डैमेजिंग इसके लिए किए जाते हैं क्योंकि वो जो कटा हुआ भाग है वो छुपाया जाता है। वो ब्रांड की ओरिजिनल जीन्सें हो सकती है, उसको आपको देखना होगा वो भी पूरी तरह ध्यान से, क्योंकि surplus jeans की आड़ में ब्रांड की जो जीन्सें होती हैं उनकी आड़ में फर्स्ट कॉपी बहुत ज़्यादा बिक रही हैं। इससे आपको सावधान होना है, क्योंकि कहीं ना कहीं फर्स्ट कॉपी अगर आप ले रहे हैं, ख़रीद रहे हैं, तो आपका हमारा नहीं, ये देश का भी नुकसान है। तो सबसे पहले फर्स्ट कॉपी को इग्नोर कीजिए, और अगर आप लेना ही चाहते हैं, ब्रांड का पहनना ही चाहते हैं कम दामों में, तो देखिए जहाँ छोटी-छोटी माइनस माइनर, जहाँ छोटा-छोटा माइनर पीसें बिकती है, जो डैमेज होती है, माइनर डैमेज होती है, उसको देखने से भी मालूम नहीं पड़ता, वो जीन्सें खरीदिए, या तो फिर कोई लोकल ब्रांड का जीन्स पहनिए, क्योंकि लोकल ब्रांडों में भी अच्छे कपड़ों में अच्छे जीन्सें आती है। तो surplus के नाम पे जो ये कॉपी बिक रही है, surplus के नाम पे ये जो फर्स्ट कॉपी सेकंड कॉपी बिक रही हैं, इनसे सावधान रहिए। मार्केट में जाइए तो इन डेढ़ सौ, दो सौ या सौ डेढ़ सौ की जीन्सों में मत पड़िए, क्योंकि सौ डेढ़ सौ में कपड़ा भी नहीं आता है, एक इनर भी नहीं आता, अंडरवियर भी नहीं आता। तो सौ डेढ़ सौ में Branded jeans कैसे मिलती हैं, ये फंडा आप समझिए। अगर सी ग्रेड की जो जीन्सें आती है, जो थोड़ा कटी फटी रहती हैं, माइनर रहती हैं, वो समझ सकते हैं। बाकी कुछ जगहें हैं जहाँ पे surplus branded जीन्सें मिलती है, वो थोड़ा बहुत मुंबई हो गया, कलकत्ता हो गया, ऐसी जगह जहाँ पोर्ट है, क्योंकि कस्टम से जो माल पकड़ा जाता है वो ज़्यादातर वहीं सेल हो जाता है, चाहे कलकत्ता हो, चाहे मुंबई हो और चाहे tamilnadu हो। माल एक्सपोर्ट होता है, ज़्यादातर कस्टम में जो माल फंसा रहता है, जो ब्रांडेड जीन्सें फंसी रहती है, ज़्यादातर वो वहीं पे सेल हो जाता है। तो ऐसी जगहों पे ही हमको surplus branded jeans मिल सकती है। बाकी जो मार्केट में बिक रही है ब्रांडेड surplus jeans, उनसे सावधान रहिए, क्योंकि वो ब्रांडेड surplus jeans नहीं है, वो कॉपी बिक रही है। सेम टू सेम कॉपी बनाना आजकल कोई बड़ी बात नहीं है। तो surplus jeans का ये खेल है, इससे सावधान रहिए। और चैनल पे ये मेरी वीडियो आपको कैसी लगी एक कमेंट बॉक्स में मैसेज ज़रूर कीजिए, वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। नमस्कार, thank you, धन्यवाद।